नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shak Samvat 1945, Vikram Samvat 2080 आज माघ मास के कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि और दिन शनिवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 27 जनवरी सन 2024। आज सूर्योदय सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट पर तो वहीं सूर्यास्त शाम पाँच बजकर पचपन मिनट पर होगा। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। कर्तव्य पथ पर देखी हरियाणा की झांकी, राखी गढ़ी खुदाई में मिले चित्र दिखे तो वहीं फूलों के खेतों में काम करती महिलाएं बनी आकर्षण का केंद्र। जिला न्यायालय कुरुक्षेत्र में आई चपरासी और प्रोसेस सर्वर के पदों पर भर्ती, बताएंगे पूरी अपडेट। फरवरी महीने से देश में बदलने वाले हैं कुछ नियम जो कि आपके लिए जानना बहुत जरूरी है, बताएंगे पूरी अपडेट। हांसी भिवानी एनएच एक सौ अड़तालीस बी पर आसान होगा लोगों का सफर, फोर लेन बनाने का काम हुआ शुरू। हरियाणा के स्कूलों में आज छुट्टी की घोषणा, Cm Khattar ने किया ऐलान। तीस लाख नौकरियों पर हुड्डा ने सीएम को घेरा, बोले कब निकली, इतनी तो पूरे देश में भी नहीं है, बेरोजगारी बढ़कर नौ परसेंट पहुंची। युवाओं के लिए खुशखबरी, हरियाणा पुलिस भर्ती में मिली तीन साल की छूट, मंत्रिमंडल ने सर्कुलेशन के जरिए दी मंजूरी। कांग्रेस हाईकमान ने ली हरियाणा लीडरशिप की क्लास, कहा एसआरके गुट जल्दी अपनी यात्रा को निपटाए, वहीं हुड्डा ग्रुप सबको साथ लेकर चले। हरियाणा में बीजेपी जेजेपी गठबंधन को अजय चौटाला ने बताया लठ की तरह मजबूत, फुल कॉन्फिडेंस से भरा ये बयान आया सामने। बेरोजगार युवाओं के लिए एक बड़ी खुशखबरी, अगर आप नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो आपको यह खबर जरूर देखनी चाहिए। पिचहत्तरवां गणतंत्र दिवस, कर्तव्य पथ पर महिला शक्ति दिखी, कर्तव्य पथ पर देखे अयोध्या की रामलला, तो वहीं इसरो की झांकी में चंद्रयान तीन की सॉफ्ट लैंडिंग दिखाई गई, तो आसमान में दिखाई दिए सुखोई और राफेल। और अब खबरें विस्तार से। हरियाणा के मौसम में लगातार बदलाव जारी है। फरवरी से पहले सप्ताह से बूंदाबांदी की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। अगर ऐसा होता है तो आने वाले दिनों में ठंड से कुछ हद तक राहत जरूर मिल सकती है। मौजूदा समय में बात करें तो हरियाणा के कई जिले कोहरे की चपेट में है, जिस कारण से ठंड का खूब एहसास हो रहा है। साथ ही गेहूं के लिए ठंड फायदेमंद तो वहीं सरसों के लिए थोड़ा नुकसान है। मौसम विभाग ने बताया है कि तीस जनवरी तक मौसम शुष्क रहने की संभावना है। इस दौरान हल्की गति से ठंडी हवाएं चलेंगी, तो वहीं तीस व इकतीस जनवरी और एक फरवरी को बिजली कड़कने के साथ हवाएं और आंधी चलने की आशंका जताई गई है। साथ ही कुछ स्थानों पर बूंदाबांदी या फिर हल्की बारिश के भी आसार जताए गए हैं। अगर आप अपने लिए रोजगार तलाश रहे हैं तो आपको यह खबर जरूर देखनी चाहिए। अगर आप ज्यादा पढ़े लिखे भी नहीं हैं तो भी आपको चिंतित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपको बता दें कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज कुरुक्षेत्र द्वारा चपरासी व प्रोसेस सर्वर के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। पुरुष या फिर महिला जो भी उम्मीदवार इच्छुक है वह अपने आवेदन भारतीय डाक के माध्यम से भेज सकते हैं। आवेदन करने की आखिरी तारीख आठ फरवरी दो हजार चौबीस है। चपरासी के पदों के लिए उम्मीदवारों को आठवीं पास होना चाहिए तथा उम्मीदवार को हिंदी अथवा पंजाबी का ज्ञान होना चाहिए। वहीं प्रोसेस सर्वर के पदों के लिए उम्मीदवार दसवीं पास होने चाहिए। किसी भी वर्ग के उम्मीदवारों को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना है। आयु सीमा अठारह वर्ष से लेकर बयालीस वर्ष के बीच होनी चाहिए।
देश भर में गणतंत्र दिवस समारोह बड़ी धूमधाम से मनाया गया। हिंदुस्तान अपना पिचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने अपने होम डिस्ट्रिक्ट करनाल में आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह में ध्वजारोहण किया, तो वहीं उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने भी अपने होम जिले सिरसा में तिरंगा झंडा लहराया। हरियाणा के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने फरीदाबाद में, तो वहीं कृषि मंत्री जेपी दलाल ने रोहतक में ध्वजारोहण किया। सीएम मनोहर लाल खट्टर ने करनाल में आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह में ध्वजारोहण के बाद आज यानी कि शनिवार सत्ताईस जनवरी को प्रदेश के सभी स्कूलों में छुट्टी का ऐलान कर दिया है। दिल्ली में कर्तव्य पथ पर 26 जनवरी को आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह में मेरा परिवार मेरी पहचान थीम पर हरियाणा की झांकी निकाली गई। हरियाणा की झांकी का कर्तव्य पथ पर प्रदर्शन के लिए तीसरी बार चयन रक्षा मंत्रालय की विशेषज्ञ कमेटी द्वारा किया गया। हरियाणा ऑनलाइन सेवाओं के लिए पहले ही देश भर में उत्कृष्ट कार्य कर रहा है, तो वहीं झांकी में राखीगढ़ी में मिले प्राचीन सभ्यता के खजाने को भी दर्शाया गया है। झांकी में परिवार पहचान पत्र यानी ट्रिपल पी के जरिए लाभार्थियों के दरवाजे पर सरकारी योजनाओं का सीधे लाभ प्रदान करने का डिजिटल प्लेटफॉर्म दिखाया गया। फूलों की खेती के माध्यम से महिला सशक्तिकरण के अवसरों को भी दर्शाया गया। झांकी में सबसे आगे हाथ में टैबलेट लिए एक छात्रा को दर्शाया गया है, जो कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की जमीनी स्तर पर डिजिटल इंडिया मुहिम को मूर्त रूप देने की सोच के अनुरूप राज्य की सफलता का प्रतीक है। वहीं गत वर्ष गणतंत्र दिवस पर हरियाणा ने अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव थीम पर भगवान श्री कृष्ण के विराट स्वरूप को लेकर झांकी प्रदर्शित की थी। रोहतक के जिला कांग्रेस भवन में पिचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया गया, जिसमें कांग्रेस के पूर्व सीएम और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने तिरंगा फहराया और सलामी दी। इस दौरान सीएम मनोहर लाल खट्टर के 30 लाख नौकरी वाले बयान पर भी चुटकी ली। सीएम मनोहर लाल के 30 लाख नौकरियां देने पर सवाल खड़ा करते हुए कहा कि 30 लाख नौकरियां तो छोड़ो, इस साल 1000 भी नौकरियां नहीं मिली है। उन्होंने कहा कि कब निकली और कहाँ विज्ञापन निकाला गया, हमें तो कोई जानकारी नहीं है। इतनी तो प्रदेश में सरकारी कुल नौकरियां भी नहीं है। प्रदेश में जहाँ दो हजार चौदह में बेरोजगारी दो दशमलव चार परसेंट थी, आज वह नौ परसेंट से भी ज्यादा हो गई है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने पिचहत्तरवें गणतंत्र दिवस की देश और प्रदेशवासियों को बधाई दी। कहा कि आज के दिन देश का संविधान लागू हुआ था, संविधान के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। लंबी जद्दोजहद के बाद हरियाणा पुलिस भर्ती के नए संशोधित नियमों को मंत्रिमंडल की तरफ से मंजूरी मिल चुकी है। अब इन नियमों को कभी भी अधिसूचित किया जा सकता है। नियमों को अधिसूचित करने के बाद हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी एचएसएससी के पास 6000 पुलिस कांस्टेबल की भर्ती के लिए आग्रह पत्र भेजा जाएगा। पिछले तीन साल से युवा इस भर्ती के इंतजार में है। युवाओं की तरफ से मांग उठाई जा रही थी कि उन्हें आवेदन में तीन साल की छूट दी जाए। सरकार ने युवाओं की इस मांग को स्वीकार कर लिया है, पर इस बात का ध्यान रहे कि ये एक बार के लिए ही है। हरियाणा पुलिस में पुरुष सिपाही के पांच हजार तो वही महिला सिपाही के एक हजार पदों पर भर्ती की जानी है। ग्रुप सी के लिए सीईटी हो चुका है, इसलिए इस भर्ती में सिर्फ ग्रुप सी सीईटी पास उम्मीदवार ही आवेदन के योग्य होंगे। अभी तक ग्रुप सी का एक ही सीईटी हुआ है।
हरियाणा में बीजेपी जेजेपी गठबंधन पर छाए संकट के बादल के बीच जननायक जनता पार्टी यानी कि जेजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अजय चौटाला का आत्मविश्वास भरा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि हम चुनाव को लेकर अपनी तैयारियों में जुटे हैं और बीजेपी अपनी तैयारियां कर रही है। गठबंधन है और लट की तरह मजबूत बना रहेगा। अजय चौटाला ने कहा है कि पहले चुनाव शेड्यूल तो जारी होने दो, उसके बाद बैठकर सीटों का बंटवारा भी कर लेंगे। वहीं भाजपा की लोकसभा की सभी दस सीटों पर जीत के दावे पर उन्होंने कहा कि हम भी कह रहे हैं कि सभी लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करेंगे, लेकिन साथ लड़ेंगे तभी तो जीत हासिल होगी। फिलहाल गठबंधन टूटने जैसी कोई बात नहीं है। आईएनएलडी से अलग होकर बनी जननायक जनता पार्टी को साल 2019 के लोकसभा चुनाव में बांगर यानी कि जींद और उसके आसपास के जिलों में सहानुभूति के तौर पर अच्छा वोट बैंक मिला था और पार्टी ने 10 सीटों पर जीत हासिल की थी। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी बहुमत का आंकड़ा हासिल नहीं कर पाई थी। ऐसे में हरियाणा में बीजेपी को जेजेपी के साथ मिलकर गठबंधन सरकार बनानी पड़ी थी। लेकिन अब परिस्थितियां बदली हुई नजर आ रही है, क्योंकि पिछले दिनों हुए पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश में बड़ी जीत हासिल की थी और Ram Mandir जैसे मुद्दे को लेकर बीजेपी की स्थिति मजबूत दिखाई दे रही है। दूसरी ओर किसान आंदोलन को लेकर जाटों और किसान वर्ग के सबसे ज्यादा गुस्से का शिकार बनी थी तो वह दुष्यंत चौटाला की जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी थी। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में रहना जजपा की मजबूरी बन गई है। वहीं बीजेपी की स्टेट लीडरशिप भाजपा के साथ गठबंधन के बिल्कुल भी पक्ष में नहीं है। हरियाणा बीजेपी प्रभारी बिप्लब देव से लेकर पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी बीरेंद्र सिंह लगातार जजपा पर सियासी निशाना साधते रहे हैं। हरियाणा के हिसार जिले के हांसी शहर से भिवानी का सफर करने वाले लोगों के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। बता दें कि हांसी भिवानी एनएच एक सौ अड़तालीस बी का फोर लेन निर्माण कार्य शुरू हो गया है। इस सड़क मार्ग को फोर लेन बनाने की घोषणा आठ साल पहले हुई थी, लेकिन अब जाकर कहीं धरातल पर काम शुरू हो रहा है। भारतमाला परियोजना के तहत फोर लेन बन रहे इस सड़क मार्ग पर कुल तेरह सौ बाईस करोड़ रुपए की लागत राशि खर्च होने वाली है। इस सड़क मार्ग को फोर लेन बनाने के लिए लेवल और मिट्टी भराई कार्य शुरू हो चुका है और अब इस कार्य को दो हजार पच्चीस तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इस सड़क मार्ग के फोर लेन बनने से पंजाब और राजस्थान सीधे हाईवे के जरिए एक दूसरे से जुड़ जाएंगे। हांसी भिवानी के बीच आने वाले लोहारी जाटू, भवानी खेड़ा शहर, जीताखेड़ी, मिलकपुर से गांव की परिधि सीमा के बाहर से ये फोर लेन निर्माण किया जाएगा। फोर लेन निर्माण से लोगों का सफर तो आसान होगा ही, साथ ही कम समय में अपना सफर तय कर पाएंगे। बेरोजगार युवाओं के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है। आपको बता दें कि गुरुग्राम में 30 जनवरी को रोजगार मेला लगने जा रहा है। ऐसे में आप भी यहां पहुंचकर अपने लिए रोजगार के अवसर को सुनिश्चित कर सकते हैं। राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी कि आईटीआई की तरफ से 30 जनवरी को प्लेसमेंट के लिए रोजगार मेले का आयोजन किया जाएगा। इस रोजगार मेले में विभिन्न क्षेत्रों की कंपनियां हिस्सा ले रही है। मेले में भाग ले रही विभिन्न क्षेत्रों की पांच कंपनियां अपनी जरूरतों व नियमों के अनुसार आईटीआई पास छात्रों का सिलेक्शन करेंगी। जारी निर्देशानुसार तीस जनवरी को आईटीआई गुरुग्राम के प्रांगण में अप्रेंटिस व प्लेसमेंट के लिए रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है। इसमें हरियाणा निवासी कोई भी आईटीआई पास विद्यार्थी भाग लेने के लिए योग्य है। मेले में पांच विभिन्न क्षेत्रों की कंपनियां भाग ले रही हैं। ये अपने नियम व शर्तों के मुताबिक दो सौ सतासी विद्यार्थियों का चयन करेंगी। मेले में भाग लेने के लिए जो भी इच्छुक है वह प्रतिभागी अगर इस बारे में कोई जानकारी प्राप्त करना चाहता है तो वह संस्थान में आकर अथवा जीरो एक सौ चौबीस तेईस डबल जीरो एक सौ नब्बे पर संपर्क करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकता है।
हरियाणा कांग्रेस में चल रही गुटबाजी को लेकर हाईकमान के तेवर सख्त हो गए हैं। हाईकमान ने रणदीप सुरजेवाला, कुमारी सैलजा और किरण चौधरी यानी कि एसआरके ग्रुप के साथ पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा ग्रुप के नेताओं की क्लास लगाई है। केंद्रीय नेतृत्व ने एसआरके और पूर्व सीएम हुड्डा गुट के नेताओं की असम में बुलाई गई मीटिंग में हरियाणा में चल रही सैलजा की कांग्रेस संदेश यात्रा को शॉर्ट करने की विदाई दी है। साथ ही पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा को सूबे में सबको साथ लेने की नसीहत दी है। हरियाणा के पार्टी प्रभारी दीपक बाबरिया ने शिकायत की कि यात्रा से कांग्रेस को नुकसान हो रहा है, पार्टी के कार्यकर्ताओं में गलत संदेश जा रहा है। इस पर एसआरके ग्रुप के नेताओं ने बाबरिया से नाराजगी प्रकट की, कहा कि हम भी कांग्रेस पार्टी के नेता हैं, आपके द्वारा दिया गया बयान बिल्कुल गलत है। इस पर बाबरिया ने चिट्ठी जारी किए जाने को लेकर खेद प्रकट किया है। साथ ही हाईकमान ने मीटिंग में निर्देश दिया है कि दोनों गुटों के नेता एक दूसरे के खिलाफ ऐसा काम न करें, इससे कि राज्य में पार्टी को काफी नुकसान हो रहा है। हाईकमान ने एसआरके गुट के नेताओं को कहा है कि आप अपनी यात्रा को जल्दी पूरा करिए, दिल्ली में सियासत गरमाई हुई है, लोकसभा चुनाव को लेकर आचार संहिता लगने वाली है। उन्होंने यह भी कहा कि हरियाणा में एकता को लेकर अभी तक कोई भी मीटिंग नहीं हो पाई है। फरवरी माह की शुरुआत होने वाली है। इस तरह से एक फरवरी से देश में कुछ नियम बदलने जा रहे हैं। इन नियमों का सीधा असर आम आदमी की जेब पर पड़ने वाला है। अपना महत्वपूर्ण काम इस महीने की आखिरी तारीख तक तुरंत पूरा कर लेना चाहिए। ऐसे में आपके लिए इन नियमों के बारे में जरूर जानना चाहिए। बता दें कि एसबीआई की ओर से एक विशेष होम लोन अभियान चलाया जा रहा है। इसके तहत बैंक के ग्राहक होम लोन पर पैंसठ बीपीएस तक की छूट का लाभ उठा सकते हैं। प्रोसेसिंग फीस और होम लोन पर रियायत की आखिरी तारीख की बात करें तो इकतीस जनवरी दो हजार चौबीस है। खास बात यह है कि यह छूट सभी होम लोन के लिए मान्य है। अगले नियम की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने कहा है कि वह उन फास्टैग पर प्रतिबंध लगा देगा जो उन्हें ब्लैकलिस्ट कर देगा जिनका केवाईसी अभी तक पूरा नहीं हुआ है। फास्टैग केवाईसी अपडेट करने की आखिरी तारीख इकतीस जनवरी है। अगर केवाईसी अपडेट नहीं कराई है आपने तो लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। वहीं अगले नियम की बात करें तो एक फरवरी से आप लाभार्थी का नाम जोड़े बिना सीधे अपने बैंक खाते में पांच लाख रुपए तक की धनराशि ट्रांसफर कर सकते हैं। अब आप केवल लाभार्थी का फोन नंबर और बैंक खाते का नाम दर्ज करके ये पैसे भेज सकते हैं। वहीं अगले नियम की बात करें तो पीएफआरडीए ने आंशिक निकासी की सुविधा और कानून के अनुपालन की गारंटी के लिए 12 जनवरी 2024 को एक मास्टर सर्कुलर जारी किया है। यह 1 फरवरी से लागू होगा। एनपीएस खाता धारक अपने व्यक्तिगत पेंशन खाते के योगदान का 25% तक निकाल सकते हैं। वहीं अगले नियम की बात करें तो पंजाब एंड सिंध बैंक के ग्राहक 31 जनवरी 2024 तक धनलक्ष्मी 444 दिन एफडी की सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। ऐसे में लोगों की सुविधा का लाभ जल्द से जल्द उठाना चाहिए ताकि बाद में कोई परेशानी न आए। पिचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पारंपरिक बग्घी में बैठकर राष्ट्रपति भवन से कर्तव्य पथ पर पहुंची। 40 साल बाद कोई राष्ट्रपति इस बग्घी में बैठा है। चीफ गेस्ट फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों भी इस बग्घी में सवार थे। यह बग्घी पाकिस्तान से टॉस जीतकर भारत को मिली थी। 1950 में पहले गणतंत्र दिवस पर इस बग्घी का इस्तेमाल किया गया था। तब देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इस बग्घी में बैठे थे। साल उन्नीस सौ चौरासी तक यह परंपरा जारी रही। तो साथ ही पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या के बाद इस बग्घी की जगह हाई सिक्योरिटी वाली कार ने ले लिया। राष्ट्रपति के बुलेट प्रूफ गाड़ी में आने की रीत को साल 2014 में तत्कालीन राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने बदल दिया। करीब तीन दशक बाद वे बग्घी में बैठकर 29 जनवरी को होने वाली बीटिंग रिट्रीट में शामिल होने पहुंचे थे। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के बाद रामनाथ कोविंद ने भी बग्गी का इस्तेमाल औपचारिक तौर पर जारी रखा। देश का पिचहत्तरवां गणतंत्र इस बार कई मायनों में खास रहा। इस साल कर्तव्य पथ पर परेड और झांकियों में महिलाओं की भागीदारी भी ज्यादा दिखाई दी। सुबह साढ़े दस बजे परेड शुरू हुई तो सौ महिलाओं ने शंख और नगाड़ा बजाकर इसका आगाज किया। ये गणतंत्र दिवस के इतिहास में पहली बार हुआ है। फ्लाई पास्ट पर पहली बार फ्रांसीसी आर्मी के राफेल भी शामिल हुए। तो वहीं पिचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर सोलह राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और नौ मंत्रालयों की झांकियां कर्तव्य पथ पर दिखाई दी। पीएम मोदी रंग बिरंगी पगड़ी में नजर आए। इस बार जो पगड़ी पीएम ने पहनी है वह बांधनी प्रिंट की है, जो कि राजस्थान में काफी लोकप्रिय है। टाटा मोटर्स ने 25 जनवरी को अपनी entry level hatchback car Tiago और टियागो एनआरजी को नए एक्सटीरियर कलर ऑप्शन के साथ लॉन्च किया है। वहीं कंपनी ने अपनी लाइनअप में शामिल एकमात्र सेडान टिगोर में भी नया कलर जोड़ा है। कंपनी का दावा है कि टियागो और टिगोर पेट्रोल मोड में 20 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज देती है। दोनों ही मॉडल में नए कलर ऑप्शन के अलावा कंपनी ने कोई बदलाव नहीं किया है। अब कंपनी जल्दी ऑटोमेटिक गियरबॉक्स के साथ सीएनजी मॉडल भी पेश करने वाली है। टाटा टियागो की कीमत की बात करें तो पांच लाख साठ हजार रूपए से शुरू होकर आठ लाख बीस हजार रूपए और टाटा टिगोर की प्राइस छह लाख तीस हजार रूपए से लेकर आठ लाख पिचानवे हजार रूपए, जो कि एक्स शोरूम के बीच है। टियागो कार का मुकाबला मारुति सेलेरियो, मारुति वैगनार और सिट्रोन सी थ्री से है। वहीं टिगोर का मुकाबला मारुति डिजायर, होंडा अमेज और हुंडई आरा से है। तो वहीं टाटा टियागो और टिगोर दोनों में सात inch touch screen infotainment system, semi digital driver display, automatic AC और आठ स्पीकर साउंड सिस्टम जैसे फीचर दिए गए हैं। पैसेंजर सुरक्षा के लिए इसमें dual front airbag, EBD, ABS, rear parking camera और टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम जैसे सेफ्टी फीचर भी लैस किए गए हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ ने असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर यानी एएसआई के पदों पर भर्ती के लिए वैकेंसी निकाली है। जो उम्मीदवार इन पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वे सीआईएसएफ की official website CISF recruit dot CISF dot G O V dot in के जरिए आवेदन कर सकते हैं। मान्यता प्राप्त संस्थान से किसी भी स्ट्रीम में ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। उम्मीदवारों की आयु सीमा एक अगस्त दो हजार तेईस तक पैंतीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। वहीं एससी व एसटी के लिए अधिकतम आयु सीमा में पांच वर्ष की छूट दी जाएगी। सैलरी की बात करें तो पांच हजार दो सौ रूपए से लेकर बीस हजार दो सौ रूपए प्रति माह रहेगी। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे।